हाय फ्रेंड्स, cookwithNishu में आप सभी का स्वागत है। जैसे कि आप जानते हैं, आज हम बनाने वाले हैं इंस्टेंट लड्डू की रेसिपी। ये बहुत ही इंस्टेंट बनेंगे, आप इसको इजीली किसी भी त्यौहार पे बना सकते हैं और ये एकदम नए तरीके से बनेंगे। आशा करते हैं कि आपको ये रेसिपी ज़रूर पसंद आएगी। तो चलिए हम लड्डू बनाना शुरू करते हैं। तो सबसे पहले लड्डू बनाने के लिए मैंने यहाँ पे लिया है 1 कप चने की दाल। इसे हम अच्छे से 2 से 3 बार धुल लेंगे और कम से कम हम इसे 3 से 4 घंटे तक अच्छे से भिगो के रख देंगे। तो मैंने इसे अच्छे से वॉश कर लिया है। अब मैं इसे कवर करके 3 से 4 घंटे के लिए रख दूंगी। तो देखिए 4 घंटे लगभग पूरे हो चुके हैं, हमारी दाल अच्छी तरीके से फूल चुकी है, जैसे कि आप देख रहे हैं। अब मैं एक मिक्सर ग्राइंडर लूँगी और सारी दाल को हम इसमें डाल देंगे। ध्यान रखेंगे कि हम इसमें बिल्कुल भी पानी ऐड नहीं करेंगे, हम इसे सूखा ही पीसेंगे। तो चलिए मैं इसे अच्छे से ग्राइंड कर लेती हूँ। देखिए ये अच्छे से पीस के तैयार है, हमें इसी तरीके से इसे पीस लेना है। अब मैं गैस पे पैन रखूँगी, यहाँ पे हम ऑयल ऐड करेंगे। ऑयल को अच्छे से गर्म होने देंगे। फिर इसके बाद मैं ले रही हूँ थोड़ा सा बादाम, मैंने इसे अच्छे से काट के लिया है, थोड़ा सा काजू और थोड़ा सा मैं यहाँ पे लूँगी मगज के बीज और किशमिश। हम सारे चीज़ को अच्छी तरीके से, सारे ड्राई फ्रूट को अच्छे से हम फ्राई कर लेंगे। तो देखिए ये अच्छी तरीके से फ्राई हो चुका है। जैसे कि आप देख रहे हैं किशमिश हमारी अच्छे से फूलने लगी है। अब इस स्टेज पे हम इसे निकाल देंगे अच्छी तरीके से। तो चलिए अब इसे हम निकाल लेते हैं। तो मैंने यहाँ पे सारे ड्राई फ्रूट निकाल लिए हैं। अब इसी तेल में जो हमने बैटर पीस के रखा है उसे हम ऐड करेंगे। तो देखिए धीरे धीरे मैंने सारा बैटर इसमें ऐड कर दिया है और मीडियम हाई फ्लेम पे हम इसे कम से कम 5 से 6 मिनट तक कंटिन्यूस अच्छी तरीके से चला के भून लेंगे, ताकि इसका कच्चापन एकदम अच्छे से निकल जाए और ये अच्छी तरीके से पक जाए। जैसे कि अभी आप देख रही हैं थोड़ा गीला है, जब ये अच्छी तरीके से पक जाएगा तो ये एकदम दानेदार हो जाएगा, आपको खुद ही पता चल जाएगा। इसलिए हमें इसे कम से कम 6 से 7 मिनट अच्छी तरीके से मीडियम हाई फ्लेम पे भून लेना है। जैसे कि आप देख रहे हैं ये धीरे धीरे ड्राई होता जा रहा है। इसी तरीके से हमें इसे कंटिन्यूस चलाते हुए भूनते रहना है जब तक कि ये पूरा अच्छी तरीके से ड्राई यानी कि दानेदार ना हो जाए। तो देखिए जैसे जैसे भून रही है ये दानेदार होता जा रहा है। इसी तरीके से हम इसे भूनते रहेंगे। लगभग मैंने इसे 2 से 3 मिनट और भून लिया है। देखिए आप देख रहे हैं ये एकदम अच्छे से दानेदार हो गया है। इसके बाद भी मैं इसे 1 से 1.5 मिनट और अच्छे से भूनूंगी ताकि ये एकदम अच्छे से और पक जाए। तो ये अच्छी तरीके से पक चुका है, ये एकदम अच्छे से दाने दाने हो चुके हैं। अब इसके बाद हम इसे अच्छी तरीके से चलाते हुए गैस के फ्लेम को बंद कर देंगे और सारे मिश्रण को हम डालेंगे ग्राइंडिंग जार में और इसे एकदम अच्छे से दरदरा पीस लेंगे। अभी जैसे आप देख रहे हैं थोड़ा बड़ा बड़ा है, तो चलिए मैं दिखा देती हूँ। मैंने इसे अच्छे से पीस लिया है। जैसे कि आप देख रहे हैं एकदम जैसे होते हैं ना बेसन के लड्डू, एकदम उस फॉर्म में आ गया है। मैं आपको हाथ से भी चेक करा देती हूँ, ये एकदम दरदरा अच्छे से पीस के रेडी है। अब मैं लूँगी एक बर्तन, इसमें हम 1 कप चीनी डालेंगे। जितना चीनी डालेंगे हम उसी बर्तन से नाप के उसका आधा पानी डालेंगे। अगर 1 कप चीनी है तो आधा कप पानी डालें और इसे अच्छी तरीके से बॉईल होने दें। अब मैं इसे अच्छे से मिक्स कर लेती हूँ। फिर इसके बाद हम इसे मीडियम हाई फ्लेम पे या हाई फ्लेम पे अच्छी तरीके से इसे बॉईल होने देंगे। जैसे कि आप देख रहे हैं अच्छे से बॉईल हो रहा है। अब मैं टेस्ट के लिए यहाँ पे इलायची पाउडर डाल रही हूँ और इसी के साथ हम यहाँ पे ऐड करेंगे फ्रूट कलर। एकदम एक चुटकी इतना हमें फ्रूट कलर ऐड करना है, ज़्यादा नहीं। अब इसके बाद हम सारे इंग्रेडिएंट्स को अच्छे से मिक्स कर लेंगे और इसे हम एक तार की चाशनी तैयार करेंगे। तो जैसे कि आप देख रहे हैं ये धीरे धीरे एक तार की चाशनी हो गई है लगभग। मैं आपको चेक करा देती हूँ कि एक तार की चाशनी हुई है या नहीं। तो देखिए एकदम इसी तरीके की हमें चाहिए चाशनी। देखिए इसमें एक तार बन रहा है। अब मैं अपने चाशनी को जो मिक्स हमने पीस के तैयार किया है उसमें मिक्स कर देंगे और अच्छी तरीके से इसे हम मिला लेंगे। अच्छे से मिला लें ताकि इस पर बिल्कुल भी लम्स या बिल्कुल भी गुठलियाँ ना रहें। ये हल्का हल्का ठंडा हो जाए उसके बाद हम इसे हाथ से मिलाएंगे। उससे पहले हम स्पैचुला से इसे अच्छे से मिलाते हुए इसकी सारी गांठें यानी कि लम्स हम इसे अच्छे से फोड़ देंगे ताकि ये अच्छे से तैयार हो जाए। अब इसके बाद जो हमने ड्राई फ्रूट रखा है उसे हम इसमें मिक्स कर लेंगे। तो चलिए सारे ड्राई फ्रूट मैं इसमें डाल दूँगी। इसके बाद मैं यहाँ पे 2 चम्मच देसी घी ले ले रही हूँ ताकि हमें लड्डू बांधने में बिल्कुल भी प्रॉब्लम ना आए। ऑलरेडी ये बैटर बहुत ही सॉफ्ट है जो हमने बनाया है, लेकिन एक शाइनिंग के लिए मैं इसमें 2 चम्मच घी ऐड कर रही हूँ और इसे हम अच्छे से हाथ से मिक्स कर लेंगे और मैं लड्डू बांधना अब शुरू करूँगी। तो देखिए अच्छी तरीके से मिक्स हो चुका है। अब आपको जितने बड़े छोटे जैसे लड्डू पसंद हो आप उस हिसाब से इसे बांध सकते हैं। हम इसे गोल गोल शेप दे देते हैं। तो देखिए हमारे लड्डू बन के अच्छी तरीके से तैयार है। इसी तरीके से मैं सारे लड्डू तैयार कर लूँगी। तो देखिए कितने अच्छे लग रहे हैं, मैंने सारे लड्डू तैयार कर लिए। अगर आप लोगों को हमारा ये वीडियो पसंद आए तो प्लीज़ हमारे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए, कमेंट कीजिए, शेयर कीजिए। देखिए कितने सॉफ्ट बने हैं। ओके फ्रेंड्स, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में फिर किसी नई रेसिपी के साथ। इस त्यौहार पर यह रेसिपी ज़रूर ट्राई कीजिएगा। मिलते हैं फिर नई रेसिपी के साथ। बाय।